आज के वीडियो में हम बात करेंगे, आप देख ही रहे हैं कि कोई स्पर्म को पकड़ पकड़ के हमारे शरीर के अंदर मार रहा है, यानी जो सीमन एनालिसिस की जो रिपोर्ट देखते हैं और उसमें एक पॉइंट आता है कि आपके इतने स्पर्म मरे हुए हैं, दस परसेंट, बीस परसेंट, चालीस परसेंट, पचास परसेंट, और आपके तीस परसेंट या बीस परसेंट, चालीस परसेंट जो भी स्पर्म है वो जिंदा है। या दूसरा रिपोर्ट में हम देखते हैं कि भाई आपके सीमन ही कम है, दो एम एल भी पूरा सीमन नहीं है, जो नॉर्मल इंसान का दो एम एल होना चाहिए, वैसे तीन चार पाँच एम एल हो सकता है पर दो एम एल से कम है, इसका मतलब आप इनफर्टिलिटी के शिकार हैं। आपके चालीस पचास परसेंट जो स्पर्म है वो मर जाते हैं, इसका मतलब आप इनफर्टिलिटी का मतलब आप अपने पार्टनर को प्रेगनेंस नहीं कर सकते, यानी पुरुष के अंदर ये दो मेजर कंप्लेंट मिलती हैं या कमी मिलती हैं। तो ऐसा क्यों है कि आपके अंदर स्पर्म बन रहे हैं और नॉर्मली एक स्पर्म जो टेस्टिस के अंदर बनता है बेहतर दिन का समय लेता है, यानी उसका पूरा बनने में और मैच्योर होने में उसकी शेप यानी उसकी अच्छी हो, जिसका सिर अच्छा हो, बॉडी और उसकी पूंछ अच्छे से बने और उस अच्छे मोटाइल हो, गतिशील हो, इसके लिए उस स्पर्म को बनने में बेहतर दिन का समय लगता है। अब आप समझ सकते हैं कि हमारे बड़ी मुश्किल से स्पर्म बनते हैं और उनको कोई पकड़ पकड़ के मार रहा है या वो मर जाते हैं। तो आप इस चीज़ से कैसे परेशान होंगे, क्योंकि आपको प्रेगनेंसी नहीं होगी आपके पार्टनर को, तो आप उस चीज़ से बड़ी परेशानी के साथ झेल रहे हैं। तो इसको मैं डिस्कस इसलिए कर रहा हूं कि लास्ट वीडियो जो मैंने बनाया था सीमन एनालिसिस रिपोर्ट का, और उसमें मैंने बताया था कि इसके बारे में आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो उसमें जब आप लोगों ने जब कांटेक्ट किया तो वह मेजर मुझे तीन प्रॉब्लम मिली। Don't worry, उन रिपोर्ट से लेके किसी का नाम मैं इस वीडियो में डिस्कस नहीं करूँगा, ना ही बताऊँगा। पर उन तीन कमी क्या मिली कि एक तो उसका सीमन जो दो एम एल होना चाहिए उससे कम निकले कई पुरुषों के, कईयों के बहुत अच्छे सीमन भी हैं, उनकी रिपोर्ट बहुत अच्छी थी। दूसरा कि किसी के जो स्पर्म है वो चालीस परसेंट पचास परसेंट से ज़्यादा मरे हुए निकले। तो हम इस वीडियो को ही लाते हैं कि आपके स्पर्म बन रहे हैं, अगर वो मरने से बच जाएंगे तो आपको स्पर्म ऑटोमेटिक काउंट इंक्रीज हो जाएगा क्योंकि जिंदा स्पर्म ज़्यादा होंगे। दूसरा ये होगा कि वो अगर हेल्थी स्पर्म रहेंगे यानी वो मूवमेंट अच्छे से करेंगे और आपके स्पर्म लंबे समय तक जिंदा रहेंगे। एक चीज़ और आपको थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है कि महिला के हर महीने एक अंडा ही निकलता है, यानी प्रेग्नेंट होने के लिए एक अंडा चाहिए और उस एक अंडे के अंदर सिर्फ एक ही स्पर्म जा पाता है। तो एक स्पर्म पहुंचने के लिए फिर भी डॉक्टर ये कहता है या हम ये कहते हैं कि जब एक बार रिलेशनशिप बनती है तब दो एम एल सीमन चाहिए और उसके अंदर चालीस मिलियन स्पर्म चाहिए। क्यों चाहिए भाई? जब एक स्पर्म से ही प्रेगनेंसी होती है तो चालीस मिलियन क्यों चाहिए? क्योंकि ऐसा किसी का शरीर नहीं में स्पर्म बने कि उनकी डेथ नहीं होती हो। बस ये कर सकते हैं कि उनकी डेथ यानी उनका मरण कम हो जाए स्पर्म का, जिससे आपको प्रेगनेंसी हो जाए। क्योंकि वहाँ तक पहुँचते पहुँचते फीमेल के जो प्राइवेट पार्ट से होते हुए फैलोपियन ट्यूब तक पहुँचते पहुँचते वहाँ एक मिलियन जाके स्पर्म पहुँच पाते हैं जब चालीस में से, जब जाके उसमें से कोई एक अंदर जा पाता है और फिर प्रेगनेंसी होती है।
दूसरा हम बात करें, जो स्पर्म है जो टेस्टिस के अंदर बनते हैं पुरुष के, और उस टेस्टिस के अंदर स्पर्म सेफ होते हैं, पर किसी वजह से कई बार मेल पुरुष के अंदर भी एक एंटीबॉडीज़ बन जाती है, ए एस ए के नाम से भी जाना जाता है या एंटी स्पर्म एंटीबॉडीज़ के नाम से जाना जाता है। इसका टेस्ट और ट्रीटमेंट मैं आगे बताऊंगा, पर इसको थोड़ा सा और समझें कि ये एक एंटीबॉडीज़ होती है जो हमारे कहीं भी कोई चीज़ में शरीर में इन्फेक्शन होता है तो उसको मारने के लिए, यानी वहाँ कोई इन्फेक्शन बैक्टीरिया वायरस पहुंचा है, कुछ गलत चीज़ पहुंची है, तो हमारा शरीर सोचता है कि कोई नुकसान करेगी हमें और उसको पकड़ के मार देती है। ऐसे ही वो गलत समझती है स्पर्म को और पकड़ के मारना स्टार्ट कर देती है। हमारे स्पर्म हैं बहुत से लेयर के अंदर होता है और उस स्पर्म को सेफ रहता है, पर वहाँ तक एंटीबॉडीज़ पहुँच जाती हैं कई बार और वहाँ उस स्पर्म को किल कर देती हैं। अब 10% किसी का किल हो रहे हैं तो नॉर्मल है, पर किसी के 10% से ज़्यादा 30, 40, 50, 50% तक अगर किल हो रहे हैं स्पर्म, तो इसका मतलब उन स्पर्मों में एंटीबॉडीज़ की वजह से कोई ना कोई कमी है और वो स्पर्म किल हो रहे हैं या आपके अच्छे स्पर्म नहीं बन रहे। अब ये हेल्थी स्पर्म हमारे कैसे रहें, समझ रहे हो? आपके स्पर्म बेहतर दिन में तैयार हो रहा है पर वो मरे ना, जिंदा रहे, और आपके फीमेल के जो प्राइवेट पार्ट में है वहाँ भी स्पर्म अच्छे से हेल्थी रहें, जल्दी से मरे नहीं। तो इसके लिए हमारे शरीर में ये एंटीबॉडीज़ नहीं होनी चाहिए, ये एंटीबॉडीज़ कम हो। देखो ऐसा तो नहीं है इस एंटीबॉडीज़ को जीरो कर सकते हैं, पर एंटी स्पर्म एंटीबॉडीज़ इस चीज़ का पता करने के लिए क्या टेस्ट किया जा सकता है कि स्पर्म मार्क टेस्ट के नाम से होता है। जैसे आप सीमन एनालिसिस कराते हैं, जैसे पुरुष अपना सीमन देता है लेबोरेटरी में टेस्ट कराने के लिए, तो इस semen एनालिसिस में अगर 50% या 40% स्पर्म मरते हैं तो आपको सीधा दूसरा टेस्ट कराना चाहिए, क्या एंटी स्पर्म एंटीबॉडीज़ की वजह से तो ये नहीं मर रहे। तो ये टेस्ट होता है, ये टेस्ट भी करा सकते हैं। दूसरा, कई बार ये टेस्ट अब पुरुष की बात है, फिर भी ये महिला के प्राइवेट पार्ट से भी सैंपल लिया जाता है, क्योंकि ये पुरुष सिर्फ इतना ही कर सकता है, महिला के प्राइवेट पार्ट तक इस सीमन को छोड़ सकता है। उसके बाद में ट्रेवल करते हुए जाते हैं फैलोपियन ट्यूब तक और उस अंडे तक पहुंचते हैं, तब भी बहुत ज़्यादा स्पर्म मर जाते हैं। तो इसी वजह से ये एंटीबॉडीज़ आपने कई बार देखा होगा महिला के प्राइवेट पार्ट में भी मारना स्टार्ट कर देती है और पुरुष के भी वहाँ भी जाके मारती है। अब हमारे स्पर्म को हेल्थी कैसे रखें, इसके ट्रीटमेंट की मैं बात करूं, आपको एक मैनश्योर कंपनी ने एक प्रोडक्ट लॉन्च किया है, मैन reproductive health supplement, यानी पुरुष का जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, स्पर्म ज़्यादा बने, स्पर्म लंबे समय तक जिंदा रहे और स्पर्म मोटाइल गतिशील होना चाहिए। देखो गति करता हुआ ही तभी फैलोपियन ट्यूब तक पहुंचेगा। अगर ये सब चीज़ें अच्छी रहेंगी तो आपके स्पर्म ऑटोमेटिक बढ़ जाएंगे और आपके पार्टनर को प्रेगनेंसी अचीव हो जाएगी। इसके लिए ये एक प्रोडक्ट है, इसके कैप्सूल टाइप में आते हैं। तो आपको अगर ये sperm count आपने एनालिसिस टेस्ट कराया है और आपका 2 एम एल से कम है या आपके स्पर्म ज़्यादा मरते हैं या मोटाइल नहीं है, डिफेक्टिव फीस आपके स्पर्म ज़्यादा हैं, जैसे दो सर बन रहे हैं, पूंछ कटा-पटा, सिर आधा बन रहा है, कुछ ना कुछ कमी है, तो आप ये सप्लीमेंट ले सकते हैं। दो कैप्सूल मॉर्निंग में, दो कैप्सूल रात को सोते समय या शाम को ले सकते हैं, दो सुबह दो शाम को ले सकते हैं। पानी दूध जो भी आपकी चॉइस है, किसी के साथ भी आप ले सकते हैं।
अगर आपको ठीक ठाक है, आपके स्पर्म कुछ नहीं, आपको थोड़ा सा बस ऐसा लगता है कि हाँ मेरे वॉल्यूम कम डाउन होता जा रहा है, तो आप एक काम कर सकते हैं, एक कैप्सूल सुबह एक शाम को आप ये मेंस reproductive health supplement के नाम से है, ये आपको अमेजन, फ्लिपकार्ट या मैनश्योर की वेबसाइट पे भी मिल जाएगा, तो वहाँ से आप परचेज कर सकते हैं। इन चीज़ों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो आप कोशिश करें कि आपके स्पर्म अच्छे से अच्छे जिंदा रहें। मैंने लास्ट वीडियो जब बनाया था उसमें एक दो पॉइंट और मेरे को मिले थे कि कुछ पुरुष ऐसे हैं जिनको प्री मैच्योर एजुकेशन हो जाता है, मतलब उनको रिलेशनशिप बनाते ही यानी थोड़ा सा टच होते ही उनका सब कुछ बाहर आ जाता है, तो उससे भी प्री मैच्योर एजुकेशन कहते हैं कि रिलेशनशिप पूरी हुई भी नहीं उससे पहले उनका सीमन बाहर निकल जाता है, उस वजह से भी प्रेगनेंसी नहीं होती, क्योंकि अंदर जा ही नहीं पाएगा, कुछ हो है ही नहीं तो प्रेगनेंसी कैसे होगी, कि सब कुछ तो बाहर निकल गया, कोई थोड़ा बहुत अंदर रहता है, उसके अंदर स्पर्म बीस मिलियन चालीस मिलियन तो कहाँ से होंगे। तो इस वजह से भी प्री मैच्योर एजुकेशन का मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, लिंक उसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और उसका क्या ट्रीटमेंट है वो भी मैं डिस्कस कर चुका हूँ। कुछ पुरुष ऐसे हैं कि जो रिलेशनशिप बनाते हैं वो या तो एक मिनट से ज़्यादा ही नहीं चलता उनका रिलेशनशिप, या फिर वो काफ़ी समय तक रिलेशनशिप नहीं बना पाते। क्यों नहीं कि उनका इरेक्टाइल की प्रॉब्लम आती है, लंबे समय तक जब चलता ही नहीं है, वो स्ट्रेस में रहते हैं, उनको लगता है कि मुझसे कुछ होना जाने वाला है नहीं, इस वजह से वो रिलेशनशिप दस दिन पंद्रह दिन एक महीने बनाते हैं और वो भी एक छोटी सी रिलेशनशिप बनती है, जिससे भी उनकी मैरिड लाइफ में काफ़ी प्रॉब्लम होती है। आपका रिलेशनशिप लंबे समय तक बने और आपके sperm count बढ़े, इसके लिए भी ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ, उस वीडियो को जरूर देख ले, वो भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उसका ट्रीटमेंट क्या है वो सारा मैं बता चुका हूँ। अभी वीडियो ये था कि आपके स्पर्म के नंबर ऑफ संख्या कैसे बढ़ाएं, आपके स्पर्म लंबे समय तक कैसे जिंदा रहें और आपके स्पर्म कैसे मोटाइल रहें जिससे आपको प्रेगनेंसी हो। तो इसको मैनश्योर का reproductive health supplement है जो आप बाई कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और मैनश्योर की एक वेबसाइट है जिस पे डॉक्टर कंसल्टेशन भी फ्री मिलता है, इससे रिलेटेड आप वहां जाके भी बात कर सकते हैं, सब कुछ लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।